आप लोग का स्वागत है वीजाठ क्लासेन पर जो भी लोग नए चैनल को सब्स्क्राइब अबस्स करलें यह हमारा डेली करीट अफेर करक्राइब होता मैंस चलिए तो चुटास करते हैं आज का पहला क्या क्या प्लच सुस्ट घंड सथ स्वर्ण पदक जीता ओके यानि कि भारतिय पुरूस स्क्वेस टीम ने स्वर्ण पदक जीता इंपोर्टेंट पॉइंट्स लिगार्डिंग इस क्रेंट अफेर्स ठीक है दे डिफेटेट कुवेट इन दा फाइनल इन इस्ट्रेट सेट्स इन चेंगु शाउथ कोरिया यानि कि दक्षिन कोरिया के चेंगु में फाइनल में कुवेट को सीधे सीटो में हराया इत वाज सौरग घोसाल और रमित तंडन वोन देयर गेम इन दा फाइनल डोल आउट टू जीरो डिफेट टू कुवेट यह सौरग घोसाल और रमित तंडन थे जिनोंने फाइनल में कुवेट को 2-0 से हराने के लिए अपने खेल जीते इंडिया पार्टिसिपेट से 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 इंडिया पार्टिसिपे अफेर्स है, the 15th edition of the Urban Mobility India Conference and Expo organized by the Ministry of Housing and Urban Affairs will open in Kochi यहनी कि आवास और सहरी मवलो के मंत्राले द्वारा आयुरित Urban Mobility India Conference and Expo का पंद्रहमा संसक्रन Kochi में खुलेगा Kochi कहां है तो केरल में है Housing and Urban Affairs Minister हर्दीप सिंग पूरी और केरल के मुख मंत्री पिना राई बिजयान ने संयुक्त रूप से इस कायरक्रम का उधगाटन किया तो जानिए important points regarding this current affairs केरला के present governor कौन है तो present governor जो है आरिक मुहमद खान है ठीक है Minister of State for Housing and Urban Affairs की कौसल की सोर है Minister of State and Transport Minister अन्टोनी राजु है तो हिंदी में भी देख लीजिए केरल के राजपाल जो है आरिक मुहमद खान है ठीक है Ministry of State for Housing and Urban Affairs यानि की आवास और सहरी ममलों के राज मंत्री कौसल की सोर है Ministry of State Transport Minister अन्टोनी राजु है यानि की राज परिवहन मंत्री अन्टोनी राजु है नेक्स्ट परेंट अकेर्स है Education Ministry will celebrate जन जाती है गौरब दिवस in a grand manner on 15th November in schools and higher educational institutions across the country यानि की शिक्छा मंत्राले देश भर के इस्कूलों और उच्छन संस्थानों में 15 November को भव्य तरीके से जन जाती है गौरब दिवस मनाएगा इस्कूलों और उच्छन संस्थानों में 15 November को भव्य तरीके से जन जाती है गौरब दिवस मनाएगा Important points regarding this current affairs Last year the union government had declared 15 November जन जाती है गौरब दिवस dedicated to the memory of brave tribal freedom fighters यानि की पिछले साल 13 सरकार ने 15 November को बहाधूर आदिवासी स्वतंतरता सिनानियों की अस्मिर्थी को समर्पित दन जाती है गौरब दिवस के रूप में घोशित किया था Next current affairs है Haryana Forest Department and USAID Launched TOFI program यहनि की Haryana One Vibhaag और USAID ने तौफी कारिकरम शुरू किया Important points regarding this current affairs The Forest Department and the US Agency for International Development USAID USAID का full form देख लिए यहाँ पे US Agency for International Development Okay Have launched the trees outside forest in India TOFI programming रोह तक यहनि की One Vibhaag और US Agency for International Development USAID ने रोह तक में भारत में OneO के बाहर के पेट्वी ओफाई कारिकरम शुरू किया है Okay friends तो यह जो था यह जो आज का बहुत ही important current affairs है सभी एक्जाम सारे government exam के लिए काफी beneficial station है यह सारे government exam के लिए बहुत ही important question था यह तो जो भी लोग नहे हैं हमारे चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब अबस कर ले इस तरह की और भी current affairs की update आपको मिलती रहेंगी Okay friends तो सभी लोग वीडियो को like भी करें और वीडियो को share भी करें Thank you everyone One